तो दोस्तों, एक और नया दिन और मैं Baljeet Parmar हाजिर हूँ एक नई कहानी, एक नया किस्सा लेकर। आज आपको सुनाएंगे Arun Gawli underworld don, Dagdi don की पूरी कहानी तस्वीरों की जुबानी। मेरे एक मित्र ने हमारी चैनल के साथ जुड़े हुए हैं तकरीबन तीन साल से, उन्होंने बहुत सारी तस्वीरें अरुण गवली की ज़िंदगी के साथ जुड़ी हुई भेजी। खासियत यह है कि अरुण गवली अकेला डॉन है जो कभी देश छोड़ के बाहर नहीं गया, कभी भागा नहीं। देश तो छोड़ो, वो शायद महाराष्ट्र के बाहर भी कभी नहीं गया होगा। जबकि दूसरे सब don Dawood Ibrahim Dubai, Karachi, Amar Naik Singapore, Hong Kong, Sri Lanka, उसी तरह Chhota Rajan Dubai, Australia, Thailand, Laos, Cambodia, Singapore, Nepal, Bangkok कहीं रहा। उसी तरह करीम लाला भी कई बार सऊदी अरेबिया, दुबई जाए, हाजी मस्तान भी हज करने गए थे सऊदी। तो इस तरह तकरीबन सब के सब डॉन परदेश में गए, कुछ वापस आए, कुछ वहीं पे रह गए। कितने लोग बाहर बैठ के काम कर रहे हैं, कोई वापस आया बाहर और अब जेलों की चक्की पीस रहे हैं, लेकिन अरुण गवली कभी देश छोड़ के बाहर नहीं गया। उसकी ज़िंदगी से जुड़ी तस्वीरें, बचपन से उसकी शादी, शादी की एक्सक्लूसिव तस्वीरें, कैसा पेटा पगड़ी बांधी थी शादी वाले दिन, वो ओरिजिनल तस्वीरें फैमिली की, मियाँ बीवी की, वो जो जवानी का समय था जब अरुण गवली का आगमन हो रहा था बड़ी तेज़ी से अंडरवर्ल्ड में। बाबू रेशम और रमा नायक के मरने के बाद जब अकेले अरुण गवली दगड़ी डॉन बन गया तो वहाँ की तस्वीरें आपको दिखाते हैं। आप देखिए शुरुआती दिनों की वो तस्वीरें एक एक करके। अब दूसरे हिस्से में आप देखिए वो तस्वीरें जो काफ़ी सारी जेल के अंदर की हैं और काफ़ी सारी दगड़ी चाल के बाहर की हैं, ख़ास तौर पे उस समय की जब अरुण गवली ने अखिल भारतीय सेना बनाई थी, एक पॉलिटिकल पार्टी जिसके तहत उसने म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की इलेक्शन लड़ी और तीन उसके कैंडिडेट कारपोरेटर बन के आए। अशोक जोशी कांजूर मार्ग वाले उसके प्रेसिडेंट थे।
बाद में अरुण गवली खुद बन गया और खुद इलेक्शन लड़ी एमएलए की और जीत के आए। आप देखिए कैसे हज़ारों की भीड़ जुड़ती थी अरुण गवली की इलेक्शन रैलीज में, मीटिंग्स में। बहुत सारे वर्कर्स के साथ बैठ के मुलाकात करनी, उनसे सलाह मशवरा करना, बहुत सारे लोगों की तस्वीर आप देखेंगे। मैं आप सबसे विनती करूंगा कि आप में से जिस किसी की भी वो तस्वीर हो तो कृपा हमसे कांटेक्ट कीजिए और बताइए कि वो मौका क्या था, किस समय की हैं आप अरुण गवली के साथ क्या कर रहे थे। हर आदमी जो इन तस्वीरों में है वो कोई अरुण गवली गैंग का मेंबर नहीं है। गैंग के मेंबर बहुत कम थे, इनमें से बहुत से लोग पॉलिटिकल वर्कर भी हो सकते हैं जिन लोगों ने उन दिनों में अरुण गवली के साथ काम किया। कुछ तस्वीरों में बड़े बिजनेसमैन भी नज़र आ रहे हैं। जिस शख्स ने भेजी है उनको नहीं पता कि जो लोग कौन कौन हैं। तो इसलिए एक आदमी की अंडरवर्ल्ड की जब हम बात करते हैं तो उसके इतने बड़े सरगना के साथ कौन कौन से लोग किस किस रूप में जुड़े थे, उसकी जानकारी भी प्राप्त होनी चाहिए। मैं सब देखने वालों, मैं तस्वीरें डालने का मकसद ही ये है कि पता चल सके अरुण गवली के टच में कौन कौन था, उसका क्या संदर्भ था और कौन से साल की समय की ये तस्वीरें हैं। एक नया रिकॉर्ड पिक्टोरियल बन जाएगा। ये वीडियो बनाने के पर्पज़ के साथ अंडरवर्ल्ड के इतिहास हिस्ट्री के साथ साथ एक डॉक्यूमेंटेशन भी होनी चाहिए ताकि बहुत सारी जो गलत फहमियाँ मार्केट में चलती हैं उनसे छुटकारा पाया जा सके। तो आप प्लीज़ मेरे आ, मुझे मैसेज कीजिए बॉक्स में, हमारे कमेंट बॉक्स में, मैं आपको अपना व्हाट्सएप नंबर भेजूँगा। तो आप उस ख़ास तस्वीर के बारे में आप उसकी जानकारी दे सकते हैं और व्हाट्सएप पे मुझे पूरा बता के उस तस्वीर का स्नैपशॉट लगा के मैं जो बात कर रहा हूँ इस तस्वीर की कर रहा हूँ, इस तस्वीर में मैं हूँ, राइट से तीसरा, जब लेफ्ट से चौथा आदमी, जैसे भी आप अपने आप को डिस्क्राइब करना चाहते हैं ताकि डॉक्यूमेंटेशन हो सके उस समय के हर हालात की, दगड़ी चाल के अंदर की, दगड़ी चाल के बाहर की। और अब ये दूसरी तस्वीरों का जो सेट है वो आप देखिए, जिसमें हज़ारों लोग अरुण गवली को देखने सुनने कैसे उमड़ते थे। तो दोस्तों एक बार फिर आप सबसे अपील है कि हमारे साथ जुड़िए, अपनी जानकारी दीजिए, या जो दूसरे लोगों की जानकारी आपके पास है कि इन तस्वीरों में कौन कौन लोग हैं, क्या संदर्भ है, आप भेजिए। आपके हुंगारे की, आपके रिएक्शन की, आपके इंटरेक्शन की हमें इंतज़ार रहेगी। तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।